कश्मीर में आजकल हर तरफ जंगली सुवर दिखाई दे रहे हैं सुवर कश्मीर में कहां से आए ये सवाल हर कोई पूछ रहा है News 18 के डिप्टी एडिटर शबीर एहमत की इस रेपोर्ट में देखिए क्या है जंगली सुवरो का कश्मीर कनेक्शन और क्यों हैं माहिरीन परिशान कश्मीर में अब हर जगा जंगली खिंजिरों के टोलिया नजर आ रही है इनकी यहां मौझूदगी से कई कहानिया वाबस्ता है जंगली खिंजिर कश्मीर के मखामी नहीं है लेकिन डोगरा महराजों ने कुछ इलाखों में शिकार के मकसद से कश्मीर में मतारिफ करवाए थी यह जानवर सक्त आब और हुआ में जिन्दा नहीं रह सका और सन 1984 तक यह गाइब हो गया फिर 30 साल के बाद सन 2013 में स्कॉस्ट वाइल लाइफ टीम कोडाजी गाम नैशनल पार्क स्रीनगर में हादिसाती तोर पर तीम जंगली खिंजिर मिले डॉक्टर खुर्शीत होडी वाइल लाइफ स्कॉस्ट कश्मीर उस वक्त टीम की सरवराही कर रहे थी इसी दवरान शुमाली कश्मीर के ओड़ी लाखे में भी जंगली खिंजिर देखे गए 2013 में वेन वी वाइफ टीम आवर रिसरच इन दाचे गाम आन हांगल अब वह एरिया जो है पूरा जो है आकिपाई हो गया है वाइल बोर्ट से और यह वहां से जाके जो एड़्जाइनिंग एरियास है वहां पर भी अब जो है फैल गया है और वहां पर यह पॉब्लिश्ट इंफरमेशन है तो हमने भी पॉब्लिश किया है और उस एरिया से भी पॉब्लिश हो आया कि वह प्रॉबर्बली उसका जो है सोर्स है इट ज अग्याइज परॉम परॉम दी आदर पाट आप दी कश्मीर तो लोसी के उस पार से पॉसिब more or less semi-tropical यहां के निजबत से तो वहां पे उसका ओकरम्स है। कितने अर्से बाद जंगली खिंजिरों की मौजूदगी ने महिक में वाइल लाइफ को अलर्ट कर दिया। इसके असरात और मौजूदगी पर तहखेख शुरू कर दी गई। इक्तिदाई तहखेख करने वाले आखिब रशीद का कहना है कि अब सिर्फ डाची गाम में जानवरों की तादाद 120 से ज्यादा है। इनका कहना है कि जंगलि खिंजिर जंबो कश्मिर के जानवर हांगुल के लिए खतरा है और ये इनसानों और जानवरों के तसादों में इशादा करेंगे। ये हमारे हांगुल के लिए बहुत ही नकसान देया होगा, बलके खतरा बढ़ जाएगा हमारे हांगुल के लिए, एक तो डिरेक्ट कम्पैट्जन है है, हैबिटेट फुड के लिए, एक तो वो दूसरा की है, अगर हमारे भागात में गुज गया, ज्याद में गुज गया, तो इसको कन्टरोल कर पाना फिर बहुत ही मुश्किल है. तो वकित की एहम जरूरत है कि इसkalynी पर इसको कन्टरोल किया जाये. इसको कुछ देर के लिए, गौरॉर्मेंट को हम रिकमंड करेंगे कि इसको कुछ देर के लिए वोमनी डिकलेर किया जाये ताकि इसी टाइम पे इसकी पॉपलेशन जो है कंट्रोल कर पाए हम और ताकि हम आने वाले नुखसानात और खत्रात से बच जाए वाइल लाइफ के माहर डॉक्टर खुर्शीद भी इसी तश्वीश का इजार कर रहे हैं वो यखिनी तोर पर इंसान और जानवरों के तसाद्म का खथ्शा जाहर कर रहे हैं इसान और जानवरों के इसाद्म शुरू हो चुका है त्यूलिप गार्डन और बोटानिकल गार्डन को खत्रा है इस साल जब टूलिप गार्डन तयार हो रहा था जंगली खिंजिरों ने गार्डन मैनेजर्स को मुश्किल से दोचार किया कितने वाइल बोर्स हैं मैंने जो एक सीजी टीवी फुटेज देखा बहुत बड़ी तैदाद है और ये एक नया चेलेंज आ रहा है मुझे लगता है अगले सालों मैं एक बड़ा चेलेंज इस गार्डन के लिए वाइल बोर्स होगे बिलकुल ये भी बड़ा चेलेंज होगे कश्मिर के सखत आब औ हुआ में जंगली खिंजिरों की मौजूद्गी और बखा एक गहराई से मुताले का तखाजा करती है कुछ माहिरिन का कहना है कि ये मौसमियाती तब्दिली का नतीजा है लेकिन किसी के पास इस बात का वाज़े जवाब नहीं है कि ये गहर मकामी जानवर कैसे जिन्दा और बढ़ रहा है काले रीच, चीते और परक्यूबैंस इंसानों और जानवरों के तसातों में मुलविस रहे हैं और अब जंगली खिंजिरों का इजाफा यखिनी तोर पर इस मसले में इजाफा करेगा